शक्ति पेट जौला मुखी में बैदिक मंत्र गुंजे और देवी की अराधना बस तूती गुरुकुल जंबा के 44 बिद्यार्थियों द्वारा की गई इससे पहले सभी बिद्यार्थियों ने माजौला के बैदिक रिति से मंत्र उचारण कर दर्शिन किये इन सभी 9-15 बर्ष के 44 कर्मट विद्वान बिद्यार्थियों ने मंदिर परसल में बेदों का ग्यान दिया और देविक मंत्रों से बाता मण गुंजाय मान किया यहां आईश उधालों ने भी इस बैदिक स्तूति में हिस्सा लिया सक्ति पिर्ट जोला मुखी में बैदिक मंत्र गुंजे और देविकी और आधना वर्ष तुति गुर्कुल चंबा के 44 बिद्यार्थियों दोरा की गई इसमें पहले सभी बिद्यार्थियों ने मा जोला के बैदिक लिती से मंत्रों उचारण कर दर्शिन किये इन सभी 9 से 15 वर्ष के 44 कर्मट बिद्यार्थियों ने मंदिर परसर में बैदों का ग्यान दिया और देविक मंत्रों से बातावन गुंजे मान किया यहां आईशर धालों ने भी इस बैदिक स्तुति में हिसा लिया मंद्र पुजारी बर्गबल आन्या ने इन सभी कर्मट बिद्यार्थियों की बैदिक और संस्क्रित मंत्रों उचारण बगवती स्तुति और आराधना को सुना साथ ही इलहोने प्रातन बीदों की भी जानकारी सभी को दी शीविर का शुवारम जौला मुखी मंदिर अधिकारी बिशुन दास दोरा के आगया आर्ट आफ लिविंग के सदस्या बासु देव शर्वा ने जानकारी देते हुए बताया के चमबा के चवालिस करमट बिद्य अर्थियों दोरा आधिया शक्ति जौला मुखी के सानीधिया में मंदिर के प्रांगर में बैदिक मंदिरों दोरा बगबती की स्तुती ध्यान वो अराधना की गई पैदों का ग्यान भी दिया गया इस कारेकरम करने का मुख्यादेशया बिशुब कल्यान बिशुब में शांती एवं सभी सवस्त रहें इसका मुख्यादेशया ये हमारा सनातन दर्म उठा रहे और जायदा से जादा लोग इसका ग्यान ले और सबी लोग इसे जुड़े ताकि हमारे संस्कृती जीवित रहे ये हमारा रास्ट के बहुत ही हित कारिक है इसके लावा अब इन विद्यारतियों दाया सबसक्त बबन में 13 फरवरी को योग किरियाएं करवाई चाहेंगी पहला अध्याय का आवर्ति की है मंत्रश्चान और हमाई एक सामवेद है वह सामवेद कोतुमशा का है अब कि आचाहे जी हमारे सामने है आपके सैलेश कुमार पांडे और ये हमारे बच्चे अभी हम थोड़ा सा गुरु पुजन करते हैं आप लोग में थोड़ा सा साथी हमारा जानला की प्रांगन में आज हम आट ओफ लिविंग संस्ता की गुरु कुल जो चंबा में चल रहा है उसके सभी वेदा वाईज को यहाँ पर समलिट करके हम हमारे वेदिक एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए और विश्व में कल्यान सुक शानती रहे स्वस्त रहे सब इस उदेशे से हम यहाँ पर वेद पार्ट मंतर उचान के माजम से और सत्संग करेंगे और उसका मुक्य उदेशिया है कि हमारा धर्म हमारा सनातन जो है वो उठता रहे और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसका ज्यान हो और लोग इससे जुड़ें ताकि हमारी संस्कृती जेवित रहे यह हमारे राष्ट के लिए बहुत ही हितकारी है